हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पुलिस ने कारवाई करते हुए तीन दिन में चार अन्य आरोपियों को गिरफतार किया है पुलिस अदिक्षा कानन शर्बा ने कहा कि इस जांच में ये पता चलता है कि ये फेट करेंसी 27 जुलाई को अवैद तरीके से पाकिस्तान से यहां लाए गई थी जो अभी तक बरामत नहीं हुआ है एस पी शर्बा ने कहा कि आरोपि सावन खांगा खेट पाकिस्तान फेसिंग के पास है और रोशन खा पाकिस्तान से पैसों का पाकिट बनाकर यहां फेकता था और उसके बाद पैसे यहां लाकर अलग-अलग तरीकों से चलाई जाने का प्रयास किया जाता था पुलिस पूरे प्रक्रण को लेकर अभी भी जांच कर रही है जागुक टवी के संबाता से बात करते वे पुलिस अदिक्षक बाडमेर इनों नहीं यह कहा दिनांग चार तारिक को चार अगस्त को HDFC बैंक बाडमेर की शाखा में एक नावालिक कुछ राशी लोन की किष्ट के पेमेंट के रूप में जमा कराने आये था वो राशी 40,000 की थी और उसमें से जब बैंक ने अपनी मशीन में रखा तो करीब 5,000 की नकली फेक इंडियन करिंसी नोट्स उसमें मिले इस पर उन्होंने कोटवाली पुलिस बाडमेर को सुचित किया जिस पर जाकर के हमने एक मुकदमा दर्च किया उस राशी को जब्त किया और वो जो नाबालिक ज़क्ती था उसको निरुद्ध किया दिया उससे जब पुच्टाच की गई तो ये पता लगा हम ट्रैक करते वे पहुँचे चोहटन निवासी अकबर खान तक अकबर खान के जब से जब पुच्टाच की गई गिरफतार करके और उसके घर की तलाशी ली गई तो वहाँ पर करीब साड़े छै लाक रुपए की फेक इंडियन करेंसी नोट्स मिले जागरुक टिवी के लिए बार मेर से ठाक रादा में एकवाल की रिपोर्ट